नमस्कार, मेरा नाम जोप्तिविक है, मैं मा शार्गा विध्या पीट स्कूल, मैंनेज्ड बाइ नोबल फांडेशन ब्रांच विहारी कलोनी की अतनापिका हूँ, आशा करती हूँ कि आप सब अपने घरों में सुरक्षित हूँगे, बच्चों, जैसा की आप जानते हो, करो हमारी बेश चलते हमारे आदर्निय परधान मंत्री शीरी नरिंदर मोदी जी ने लोकडाउन की खोशन की थी, लेकिन इस लोकडाउन में अब काफी चूट दी जा चुकी है, इस चूट के चलते हमें बहुत सी साफधानिया बरतनी होंगी, जैसे घर से बाहर निकलते समय हम में मास कवश्य पहणना चाहिए, किसी व्यक्ति से मिलते समय कुछित दूरी बनाई रखनी चाहिए और खास तोर पर अपने हाथों को 20 सेकंड तक धोना चाहिए बच्चों, आपने शिक्षा के साथ साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखना है, अच्छी सेहत के लिए योगा भ्यास बहुत जुरूरी है और इस योगा भ्यास के लिए इंडिया टीवी चैनल पर सुबह 7.25 से शाटे 8.00 बजे तक बाबा राम देर जी द्वारा जो योगा भ्यास करवाया जाता है उसको आपने देखना है और उसको देखते हुए योगा भ्यास करना है और उसकी फोटो खीच कर अपनी अध्यापिकाओं को भेजनी है बच्चो जैसा आप जानते हो कि इस समय भारत और चीन के संबंध अच्छे नहीं है इसके लिए हमें चीनी वस्तुओं और चीनी एप्लीकेशन का भहिशकार करना है और भारतिये वस्तुओं और भारतिये एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना है नोबल फांडेशन एक ऐसी संस्ता है जो आर्थी ग्रूप से जरूरतमन बच्चों को शिक्षा प्रदान कर रही है नोबल फांडेशन संस्ता द्वारा चलाए जा रहे 36 स्कूलों में 51 सो बच्चे शिक्षा ग्रहन कर रहे है इस लॉक्टाउन के चलते जहां दूसरे सूलों में ओनलाइन स्टडी करवाई जा रही है उसी प्रकार नोबल फांडेशन संस्ता के बच्चे भी उनकी अध्याप्रिकाओं द्वारा दिये गए ओनलाइन टास्क उन रूप से कर रहे है बच्चो आज 11 अगस्त दिन मंगलवार का टास्क शुरू करते हैं आज का विशे है मैट्स बच्चो अब हम सबसे पहले नर्सरी कख्षा का तारिया शुरू करेंगे नर्सरी कख्षा का टॉपिक है वर्ट तर्म्स आफ्टर आफ्टर का मतलब होता है बाद में इसके बाद में जो अंक आता है वो आपने इसमें घरना है सारे ऐसे ही आपने अपनी कॉपी पर लिखने है और माता पिता का भी यही ग्रहे कारिया है बच्चो अब हम LKG कख्षा का कारिया शुरू करती है LKG कख्षा का टॉपिक है वट का मतलब होता है बच्चो पहले आफ्टर का मतलब होता है बाद में बच्चो आपने वट काम्स आफ्टर और विफोर पहले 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 होगे है आज हम आपको तोनों मिक्स करके देंगे आपने स्वेल देखना है कि कौन सा before है और कौन सा after है जैसे 1, 1 की बाद क्या आता है? 2 हमने यहाँ पर लिख दिया है 2 इतने लिखा है 5, 5 की पहले क्या आता है? 4 हमने यहाँ पर 4 लिख दिना है इसी प्रकार बच्चों आपके what comes after और before आपने अपनी कोपी पर लिख लेगा बच्चों आब हम कक्षा UKG का टास्क शुरू करते हैं UKG के टास्क में आज का टॉपिक है 6 और 7 का टेबल पहले हम 6 का टेबल करेंगे 6 0 दा 0, 6 1 दा 6, 6 2 दा 12, 6 3 दा 18, 6 4 दा 24, 6 5 दा 30, 6 6 दा 36, 6 7 दा 42, 6 8 दा 48, 6 9 दा 54, 6 10 दा 60 इसी तरह हम 7 करेंगे 7 0 दा 0, 7 1 दा 7, 7 2 दा 48, 7 3 दा 21, 7 4 दा 28, 7 5 दा 35, 7 6 दा 42, 7 7 दा 49, 7 8 दा 56, 7 9 दा 63, 7 10 दा 70 बच्चों ये आपने 607 का टेबल अपनी कॉप्टी पर निखना है और याद करना है अब बारी है तक्षा पहने के अभ्यास 6 अब हम करेंगे संख्याएं लिखो 41 से 50 दा बच्चों इसको हमने हिंदी में निखना है जैसे 41 42 ये है 43 44 ये है 45 ये है 46 ये है 47 48 49 50 बच्चों इसी तरह आपने ये गिंती कोपी पर निखना है अब पारी है कक्षा दूसरी की अभ्यास 3 11 प्रशन निम्मन लिखित संख्याओं में सैप्ले के अंक पर ठीक का चेंद्र लगाएं इसमें बच्चों क्या करना है आपने ये जो रखन दी गई है इसमें सैप्ले के अंक पर हमने ठीक का निशान लगाएं जैसे ये रखन है इकाई दहाई सैक्ला सैक्ले का अक्षुत क्या है आट इसके उपर हमने ठीक लगाएं 667 में है ये वगाएं सैक्ला इकाई दहाई सैक्ला बच्चो इसी तरह बागी के आपने आप करने हैं प्रश्य नंबर बारा चार पाँच छे अंकों से बनने बादी सबी तीन अंकों की संख्याएं लिखी अब बच्चो इसमें क्या करना है यह जो अंक दिये गए है इनकों हमने लेकर तीन अंकों की संख्या बनानी है जैसे चार सो चक्कन चार सो पैसव शे सो चोणवादी शे सो पैंताविस पास सो श्याविस अगला प्रशन है पांच जीनो आठ अंकों से बनने वाली सबी तीन अंकों की संख्याएं लिखी अब इन अंक्षों से हमने तीन अंकों की संख्याएं लानी है जितनी ही बनेगी पांच सो आठ पांच सो असी पांच जीनों को आपने अपनी कॉप्टी पर लिखना है और इसकी फोटो कीज़कर अपनी अथ्याप्रिका को लेजना बच्चो अब बारी है कक्षा तीसरी अभ्यास दोट प्रशन नुम्बर तीर शब्दों में लिखिये बच्चो ये दिखो जैसे ये रकम लिख्यो हुई है 6137 इसको हमने ऐसे लिखना है हिंदी में 6137 अब मैं आपको सिखाओंगी कैसे लिखना है बच्चो ये है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार तो हजार के नीचे क्या है? 4 तो हम यहां को लिखेंगे 4,000 सैकड़े के नीचे है हमारे 7 तो 7,100, सैकड़े का मतलब होता है 100 91, इकाई और दहाई को हम 81 ही लिखनेंगे 91 तो ये हमारे क्या बंडी रड़ं 4,791 इसी प्रकार बच्चो आपने ये सारी रखने अपनी पॉपी पर लिखनी है अग्ला प्रशन है संख्याओं के क्रम को ध्यान में रखते हुए आगे की 3 संख्याई लिखनें बच्चो जैसे ये एक सवाल हमने किया हुआ है यहाँ पर 4,633, 4,634, 4,635 उसके बाद हमने लिखा है 4,636, 4,637, 4,638 इसी प्रकार हम अग्ली रखन लिखेंगे 6,442 उसके बाद लिखाऊगा 6,444 अब बच्चो इसी तरह हमने इदर यहाँ पर च्छे आलिस लिखा हुआ है तो इसमें हमने दो जमा करनी है अग्ली रखन लिखनी है 6,448 इसमें भी हमने दो जमा करनी है 6,450, 6,422 इसी प्रकार आपमें ये सारे सवाल अपनी कॉपी पर कर लिखेंगे अब बारी है कक्षा चोपी कुण अभ्यास जार पहला प्रशन है योगफल 11 योगफल निस जमा करनी है हमने इन तिन रखनों को जमा करनी है 4 और 2,6 6 और 5,11 हासिल 1 9 और 1,10 10 और 9,19 19 और 6,25 25 तर 5, हासिल 2 2 और 2,4 4 और 7,11 11 का एक हासिल 1 7 और 1,8 8 और 9,17 17 और 2,19 19 का 9 हासिल 1 3 और 1,4 4 और 1,5 बच्चों ये हमारा उत्तर होंगे इसी तरह आपने ये सारे सवाल अपनी कोपे पर कर देंगे अब बारी है कक्षा पाँचमी की अभ्यास 2.8 पोस्चन नमबर 3 घटाए और जाच करे इसमें बच्चों आपने इन रख्मों को घटाना है और इसके उत्तर की जाच करनी है तो पहले हम इसको घटाएंगे ये देखो ये है जीरो जीरो में से चार हम नहीं घटा सकते तो हमने बच्चों यहां से एक हासिल ले लेना ये बन गया 10 दस में से चार गये 6 यहां पर बच गया 1 एक में से तीन नहीं जा सकते बच्चों हमने इदर से एक हासिल इदर ले लेना है यहां पर आठ बच गये ये बन गया 11 11 में से तीन गये 8 इदर बच गये 8 8 में से तीन गये 5 8 में से दो गये 6 नो में से एक गया आठ बच्चों यह हमारा आगया आंसर अब इस आंसर के हमने जाज करनी है कि यह सही है यह वलत है यह जाज हम इस प्रकार करेंगे अंतर जो आया उसको हमने यहां लिखना उपर इसके नीचे हमने छोटी संख्या लिखने है यह हमारी अब इन दोनों रक्मों को हमने जम्हा करना चे और चार दस, 10 की 0, खासिल 1 आठ और एक 9, 9 और 3, 12 बारा का 2, खासिल 1, 5 और 1, 6, 6 और 3, 9, 6 और 2, 8, 8 और 1, 9 अब ये देखिए ये जो हमारी रखम आई है ये बड़ी संख्या आ गई है तो ये हमारा इसका मुदर ये सवाल हमारा सही है ये जाज हमारी ठीक है इसी प्रकार बच्चों आपने ये सारे सवाल अपनी कॉप्टी पर करने है आशा करती हूँ कि आप सभी बच्चों को ये का अच्छे से समझ आ दिया होगा बच्चों इस सारे कारे की PDF फाइल आपको बना कर भेज़ दी जाएगी आपने उसमें से देखकर अपनी कॉप्टिक परकार्म करना हूँ अंत में मैं IRS चीफ कमिशलर इंकम टेक्स रुध्याना शिरी बिने कुमार जासर जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ जिनके अशिरवाद से नोबल फाउंडेशन संस्ता सफलता की सीरिया चड़ रही है इसके साथ ही मैं नोबल फाउंडेशन के फाउंडर शीरी रजिंदर शर्मा सर जी का और नोबल फाउंडेशन संस्ता से जुरे सबी दानी सजनों का धन्यवाद करती हूँ जो नोबल फाउंडेशन संसा के बच्चों और उनके माता-पिता के उज्जल भविश्य की कामना करते हैं जै हिन